जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 22 मई से लेकर 28 मई तक के कुंभ राशिफल के बारे में। 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ये सात दिन कुंभ राशि के लोगों के जीवन में किस तरह के बदलाव लेकर आएंगे, इन सात दिनों में से कौन-कौन से दिन आपके लिए सबसे ज्यादा लाभदायक रहेंगे, सबसे ज्यादा लाभ देने वाले रहेंगे, कौन से दिन का कौन सा समय सबसे अधिक पावरफुल होगा और कौन से ग्रहों में बदलाव होने वाला है, कितने योग बनने वाले हैं और इन योगों का जो प्रभाव है वो भी आपके जीवन पर कैसा दिखाई देगा। तो ये सारी जानकारियां मिलेंगी आपको इस वीडियो में, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। और साथ ही कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें जय माता दी अपनी उपस्थिति दर्ज कराने के लिए। तो देखिए, मई का ये आखिरी सप्ताह है जो कि 22 मई से 28 मई तक का है और इस आखिरी सप्ताह में अगर मैं ग्रहों की बात करूं तो देखिए सिर्फ एक ग्रह अभी राशि बदलेगा इस मई के अंत में, वो भी यानी 28 तक, 21 से और 22 से 28 तक और किसी ग्रह का राशि परिवर्तन नहीं होने वाला है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ग्रहों में बदलाव ना हो, योग ना बने और उन योगों का प्रभाव भी ना हो। तो देखिए इस सप्ताह की जो शुरुआत होगी, क्योंकि ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, तो चंद्रमा की स्थिति मिथुन राशि में होगी 22 मई को और जो 28 मई का दिन होगा उस दिन चंद्रमा होंगे सिंह राशि में। तो वृषभ, मिथुन, कर्क और सिंह, इन चार भावों में चंद्रमा की सक्रियता बनी रहेगी। इस दौरान बहुत अच्छे अच्छे योगों का निर्माण हो रहा है जो इस सप्ताह के लिए विशेष हैं। पहला तो देखिए सर्वार्थ सिद्धि योग बहुत अच्छा योग होता है और अमृत सिद्धि योग। यहाँ एक पॉजिटिव चीज ये भी है कि इसी योग में सप्ताह की शुरुआत होगी और इसी योग में सप्ताह का अंत अंतिम दिन भी रहेगा, क्योंकि सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग में इस सप्ताह की शुरुआत हो रही है और 28 मई को भी सर्वार्थ सिद्धि योग है और भी कई तरह के योग बनेंगे जो काफी अच्छे रहेंगे। हर्षण नाम का योग जैसे बहुत शुभ माना जाता है, सौभाग्य योग भी माना जाता है, पुनर्वसु नक्षत्र आएगा, पुष्य नक्षत्र आएगा, गजकेसरी योग भी बनेगा। तो इन योगों का प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। बाकी मैं अगर ग्रह देखूं तो चंद्र राशि के अनुसार अगर मैं देखूं तो आपके लगन में चंद्रमा की स्थिति है और चंद्रमा पूरे सप्ताह आपके प्रथम भाव में ही है, क्योंकि अभी तो वो प्रथम भाव में ही चल रहे हैं, इसलिए ये आपके लिए एक अलग तरीके से जो रिजल्ट देने का कार्य करेगा। अब यहाँ जो वृषभ है उसमें सूर्य है, मिथुन है उसमें शुक्र है, मेष है उसमें राहु, बुध और साथ में गुरुदेव हैं, यानी एक के साथ एक आपके तीसरे, चौथे, पांचवें भाव में ग्रहों की स्थिति मौजूद है, तो उनके अनुसार आपके रिजल्ट भी उसी तरह से बदलेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बताते हैं आपके लिए ये सप्ताह कैसा कुछ रहेगा।
तो जैसा कि कहा, चंद्र राशि के लिहाज से शनि आपके प्रथम भाव में है, इसीलिए स्वास्थ्य के लिए तो ये पूरा सप्ताह आपके लिए अच्छा है। स्वास्थ्य संबंधी ऐसी कोई दिक्कत आपके लिए नहीं दिखाई देगी। एक चीज जरूर ध्यान रखें, किसी भी चीज के बारे में ज्यादा सोचना आपको तनाव दे सकता है। किसी भी चीज के बारे में बहुत ज्यादा नहीं सोचना है, बहुत ज्यादा सोचकर आप उसका कुछ नहीं करेंगे। आप सिर्फ सॉल्यूशन निकालने का कार्य कर सकते हैं और इस आदत को सुधारने का काम आपको जरूर करना है, क्योंकि कुंभ राशि के जातकों की एक बड़ी आदत है, एक चीज को अगर पकड़ लिया तो उस पर बने रहते हैं, उसी को अंदर अंदर सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं और अपने आप को मानसिक रूप से पीड़ित कर लेते हैं। तो ये आपको नहीं करना है बिल्कुल भी। सप्ताह के अंत तक आपके लिए सभी जो जितनी भी कुछ भी टेंशन थी सारी खत्म हो जाएंगी, बस उनको सॉल्व करने का कार्य आपको करना होगा। इस पूरे सप्ताह में आप अपनी आमदनी का वो बड़ा हिस्सा बचाने में सफल होंगे जो आप बचाना चाहते थे, और साथ अपने माता-पिता के स्वास्थ्य का बहुत अच्छे से ध्यान भी रखेंगे। उनका अगर स्वास्थ्य प्रभावित था तो उनका स्वास्थ्य में भी सुधार होता हुआ दिखेगा, इसीलिए आपको शुरू से ही उनका ध्यान रखने की आवश्यकता है। इस सप्ताह में आपके परिवार में उत्सव का माहौल भी रहेगा, जिससे आपके परिवार के सदस्य काफी प्रसन्न रहेंगे और परिवार के लोगों की खुशियां देखकर आपके चेहरे पर भी मुस्कान आएगी। पारिवारिक सुख प्राप्त करने में आपको सफलता मिलने वाली है। अब यहाँ कोई देखिए अनचाही यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती है। हो सकता है व्यावसायिक तौर पर व्यापारियों के लिए कोई ऐसी यात्रा हो जो आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हो, और अनचाही यात्रा हो सकती है, यानी बिना मन के जाना। तो इसलिए बेहतर होगा अगर आप इसको टाल सकते हैं तो अच्छा है, क्योंकि ये आपको थोड़ा अच्छी दिखाई नहीं दे रही है आपके लिए। आ, इस राशि के वो स्टूडेंट जो घर से दूर रहकर पढ़ाई कर रहे हैं, क्योंकि चंद्रमा आपके तीसरे भाव में है और फिर चौथे भाव में, चौथे भाव में है आपके, तो यहाँ क्या होगा कि परिवार से जुड़ी कोई ऐसी खबर आपको मिल सकती है जो चौंका देने की, जो आपको चौंका देगी, लेकिन वो अच्छी खबर होगी, अच्छी और ठीक ठाक खबर होगी। कोई भूमि भवन या पैतृक संपत्ति से जुड़ा विवाद चल रहा था तो वहां आपको इस सप्ताह में थोड़ा ध्यान रखना है, क्योंकि वहां उस विवाद में अभी रिजल्ट शायद प्राप्त नहीं होगा, तो थोड़ी सी ध्यान रखना होगा। लेकिन जो परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं छात्र, उनको अच्छा समय है अपनी एकाग्रता को बढ़ाने का, अध्ययन प्राप्त करने का, मनचाही सफलता प्राप्त करनी है तो आलस त्याग दें और लग जाएं। बस एक दूसरे पर निर्भर रहने की बजाय अपनी जो शिक्षा की साधना, यानी जो आप पढ़ाई कर सकते हैं उस पर ध्यान दें, अपने संसाधनों पर विश्वास करें, अच्छा रहेगा, अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे तो आपको बहुत अधिक सुकून भी मिलने वाला रहेगा। अब यहाँ इस दौरान अगर देखें तो देखिए पारिवारिक जीवन जो है उसमें आपको सुख प्राप्त होगा। परिवार के लोगों की खुशी देखकर आपके मुख पर मुस्कान बिखर जाएगी और आपके जो पारिवारिक स्थितियां हैं वो भी आपकी अच्छी रहेंगी, यानी उत्तम रहेंगी, ऐसी कोई दिक्कतें वाली बातें नहीं दिखाई दे रही हैं। जीवन साथी के साथ बॉन्डिंग तो अच्छी है, लेकिन जीवन साथी का स्वास्थ्य थोड़ा प्रभावित हो सकता है, इसलिए उनके स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है। उनको कहें कि स्वास्थ्य का ज्यादा से ज्यादा ध्यान उन्होंने जरूर रखें। आपके पास अगर कोई अनूठा कौशल है तो उसको आप अपना सकते हैं, नए समाधानों की तलाश कर सकते हैं। आपके जो रिश्ते हैं उन्हें खुले संचार का बढ़ा, बढ़ावा दें। आत्म विभक्ति जो होती है ना, उसकी स्वतंत्रता को महत्व आपको देना होगा। बाकी माइंड आपका बड़ा अच्छे से काम करने वाला है इस दौरान अपने करियर के लिहाज में, और जब माइंड अच्छे से कार्य करेगा तो वाकई में चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं आपको बेहतर होती हुई ज़रूर दिखाई देंगी। बस आपको ध्यान देना है, जो कुछ करना है खुले माइंड से करना है। जब आप ओपन माइंडेड रहकर काम करते हैं तो चीज़ें आपके आसपास की ओर बेहतर तरीके से दिखाई देती हैं, अपॉर्चुनिटी ज़्यादा दिखती हैं, इसलिए उनकी तरफ ध्यान देना है। बाकी जो ग्रहों की स्थिति है वो एज it is रहनी है, लेकिन वो ग्रह भी आपके काफ़ी हद तक पक्ष में ही हैं और उन्हें आप पक्ष में कर सकते हैं। इन दिनों में मैं आपको बताऊं अगर कौन-कौन से दिन आपके लिए सर्वश्रेष्ठ साबित होने वाले हैं। पहला तो 22 मई का दिन ही आपके लिए बहुत उत्तम रहने वाला है और उसके बाद जो चंद्रमा की स्थिति है वो आपके अभी तो पंचम भाव और जैसे ही चंद्रमा चंद्रमा के भाव में चंद्र पहुंचेंगे अपने भाव में यानी कर्क राशि में, तो स्थितियां बहुत अच्छी हो जाएंगी। यहाँ 26 मई का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। 26 मई को अगर आप किसी प्रतियोगी परीक्षा में बैठते हैं तो वहां चांसेस हैं आपके उसमें अच्छे परिणाम प्राप्त होने के। इसके अलावा 28 मई का भी दिन आपके लिए बहुत उत्तम रहने वाला है और साथ ही इन दिनों में 24 मई का दिन भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। 26 मई की अगर मैं बात करूं, 26 मई का दिन दोपहर का समय आपके लिए बहुत अच्छा है। इस दौरान आपके कुछ अच्छे कार्य बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब मैं अगर उपाय की बात करूं तो क्या उपाय आपके लिए अच्छा है, तो देखिए उपाय के तौर पर ओम हनुमते नमः इस मंत्र का 21 बार जाप प्रतिदिन करना शुरू कर दें, बहुत अच्छा रहेगा, बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर।